वेलकम डेटा इनिक्वालिटी इस वीडियो एपिसोड में आप समों का स्वालत है SBI P.U. में 5 कॉस्टिन्स इससे होने हैं इसमें क्वार्डिन एक्वेशन का एक बड़ा पार्ट होता है लेकिन कुछ दूसरे तरह के स्क्वार रूट, क्यूब रूट और डिफरेंट टाइफ के क्वेशन्स हो सकते हैं और ये बदल बदल कराते हैं चेंज होते हैं हम लोग अगली सेरीज में इस पर पात करेंगे कि variety of questions हो उन्हें कैसे solve किया जाएं इसमें होता क्या है लिखा हुआ है गिवन, give answer 1. if x is less than 1 2. if x is greater than or equal to y 3. if x is greater than y 4. if x is less than or equal to y 5. relation between x and y cannot be established ये 5 relations है इन में से कौन सा है 5 questions है, हर question में 2 equations हैं, उनसे x and y's के values निकलेंगे और उन्हें आप बताएंगे कि उस values की आधार पर उनके बीच क्या relationship है मैं लगातार बात करता आया हूं कि quadratic equation को कैसे solve किया जाता है उसको short मैं बात करूँगा इसमें, कि जब कोई quadratic equation इस shape में होता है तो alpha and beta इसके roots होते हैं, यानि किसी भी quadratic equation को इस shape में arrange कर देते हैं तो x का value होता है alpha और beta आई एक एक करके बात करते हैं, जैसे 7x square है, minus 20x है, plus 12 is equal to 0 है first, x square का coefficient क्या है, plus 7, plus 7 लेते हैं constant क्या है, plus 12 लेते हैं और दोनों को multiply करते हैं तो plus into plus, plus इस plus का महत्त्य है, importance है plus का मतलग इन्हें आपस में multiply करके two numbers बनाने हैं कहले factorize करना है, then multiply करके two numbers बनाने हैं जिनका sum ये होना चाहिए और जदी minus होता, minus, negative तो two numbers ऐसे बनाते हैं कि one को दूसरे में subtract करने से ये आता है तो ठीक है, ये 7 है और ये क्या है, 2 into 2 into 3 है आपको 20 लाना है, 20 कैसे बरके आएगा क्या 21 and 4 होगा 7 into 3, 21 होगा जदा हो जाएगा, नहीं होगा 7 into 2, 14 and 6 होगा yes, 14 and 6 minus 14 plus 6 ठीक और x square होना चाहिए 7 x square है तो 7 से divide कर देते हैं लेकिन कहीं और क्या फर्क पड़ता है उससे हमें मतलब नहीं यहां क्या फर्क पड़ता है कहने का मतलब हमारा equation इस शेप में आगया plus dot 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 equals 0 ऐसे कुछ मत देखिए x square minus alpha plus beta यानी की x का value आया 2 2 और 6 by 7 ठीक है अब second equation है 2y square minus 11y plus 15 is equal to 0 plus into plus plus add करके लाना है 2 है और 15 means 3 into 5 15 11 11 11 11 लाना है 11 11 लाना है 11 कैसे आएगा क्या 30 15 और 2 तो नहीं होगा 6 and 5 होगा 6 into 5 and 6 plus 5 और हमें तो y square चेकिए तो हम लोग 2 से divide करते हैं 2 से divide करते हैं तो क्या आता है 3 or 2.5 Яनि 2.5 और 3 इस तरह से हम लोग क्या देखते हैं कि अगर number line खीचें तो यहाँ पर 2.5 होगा और यहाँ 3 होगा और यहाँ पर 2 होगा और यहाँ पर 6 by 7 होगा यह x का value है यह y का value है समझाने के लिए है अजर भाई आप देख सकते हैं कि x is less than y answer क्या हुआ x is y है for all values x का value यह है और y का value यह है तो x is less than y answer क्या हुआ x is less than y यानि 1 इसका answer क्या हुआ x is less than y that means कि answer is 1 ठीक है इसको समझे इसके बाद हम लोग second question क्यों चलते है second question में यह तो समझ गए ठीक है second question देखिए 8x square हाँ यह equation यहाँ पर लिखके रखता हूँ x square minus alpha plus beta x plus alpha beta is equal to 0 8x square minus 30x minus 17 is equal to 0 plus into plus plus into minus minus less less करके लाना है plus into minus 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 plus 8 into minus 17 plus into minus minus less करके लाना है क्या लाना है 30 यह क्या है 2 into 2 into 2 और यह into 17 यही तो 8 and 17 तो नहीं होगा लेकिन 34 and 4 होगा 34 and 4 होगा क्यों? multiply करके यह और minus करके minus करके this इसलिए इसको लिखा 34 minus 4 और 8 है 8 से डिवाइट किया 8 से डिवाइट किया 8 से डिवाइट किया जब आप समझ जाएंगे तो इतना इस अपकाते की ज़रती पड़ेगी यह क्या हुआ? क्या हुआ? देखे यह क्या हुआ? 17 by 4 का मतलब हुआ 4.25 और यह क्या हुआ? minus half, minus 0.5 तो एक्स के वैल्यूस इन दोनों में से पूल आएं और y, second equation 4y square minus 25y plus 34 is equal to 0 plus into plus plus add करके लाना है 4 का मतलब 2 into 2 17 का 34 का मतलब 2 into 17 25 ला रहा है कैसे ला है? 8 and 17 25 ले? सोचे किसको करें 8 and 17 तो यहां 8 plus 17 8 plus 17 और 4 से दिवाट कर रहा है that means 2 or 4.25 हम लोग क्या देख रहे हैं बता ही? हम लोग देख रहे हैं ड्रा करने की जरुवत नहीं है हम लोग देख रहे हैं कि यह 2 इन दोनों के बीच में है relation can't be stuck this x is either less than y or greater than y ऐसा को relation नहीं है जिसमें लिखाव का हूँ कि x is less than y or greater than y कैसे? 0.5 minus और यह 4.25 और यह y का value क्या है? 2 2 2 तो x का value यह है और y का value यह है तो y का यह value this x is greater than y x is less than y and x is greater than y x का यह value y से greater है और x का यह value y से less है x is either less than y or x greater than y or x equal to y तो ऐसा को relation नहीं है जिसमें हम लिख सके तो relation can't be established answer क्या हो? answer 5 answer is 5 क्या है relation? can't be established this यह समझ गया? इसके बाद चली हमारा third question third question है यह linear equation है कैसे solve करें? थोड़ा sort में देखिए कुछ देख रहा है 2 से multiply करें और add कर दें 2 से करेंगे तो 14y add करेंगे cancel 2 से करेंगे तो 24x and 13x 37x और 2 से मुटिप्लाई करेंगे तो 56 then 203 259 यासा नमबर इसको 40 मानिए तो 40 से 40 मानिए 7 जा बोले 4 सत्य अठाइस 280 7 है न? 7 37 prime है 7 7 जा 49 यह 7 times कटेगा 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 कोई पाइ नहीं है प्राइम है cancel होना है तो x equal to 7 और x का value 7 इसमें रख देजिए x का value 7 84 हुआ 84 12 into 7 84 84 minus 28 is equal to 7y वह भी कभी-कभी मन करता है ऐसे cancel ना करतें कौन लेस करने जाए कौन लेस करने जाए y is equal to 8 को क्योने बोल दे x is less than y answer is 1 रुक यह इसमें कुछ student को problem हो रहा होगा मैंने sort में किया कि इसे exam में करना है otherwise आप क्या देख रहे है यह है 13x और plus 14y है is equal to 203 और second वाला जो इसको 2 से multiply कर देते है तो 24x और यह minus 14y is equal to 56 और जब add करेंगे तो यह ऐसे होगा यही मैंने sort में लिखा था 259 यही मैंने लिखा था यही मैंने लिखा था यह समझ में आ गया होगा उसी तरह से जब values पुट किये गए 12 into x x का value 7 minus 7y is equal to 28 ऐसे जब इस तरह काते है तुम तो cancel भी कर रेते हैं तो y is equal to क्या हुआ 12 minus 4 यानी की 8 ऐसे तो मेरे ख्याल से यह समझ में आ गया होगा ठीक है next आई next x is equal to half square root of 1 1 4 4 9 सुरिये exact square root गालने का क्या तरीका होता है 1 1 4 4 9 यह किस नंबर का square है इसको छोड़ दीजे 11 square होता है 121 इसको देखिये इसको और 10 square होता है 100 114 lies between 101 तो यह बताता है कि दरसल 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 इसके बीच में 9 कैसे आता है या तो 3 का square या 7 का square 114 is closer to 121 so 107 अगर 114 100 के close होता तो अंसर होता 103 this is 107 square that means 107 समझ में आ गया होगा 114 100 के नहीं दीक होता तो यह इसके नहीं दीक होता तो यह तो आप देखिए 114 का difference यहां पर 7 है यहां 14 है उदर कीप रहे हो कि यह उदर 107 यह समझे तो इसका value निकला यह बहुत शांदार है बहुत शांदार है why q लिखा हुआ है और square root of two six two one four four कौन square root निकलने जाया है ऐसा करते हैं आप पहले q root निकाल देखे square root निकालने के पμηद q root निकालना है हमनों बुलते हैं नहीं नहीं क्या करते हैं पहले इसका q root निकाल देते हैं और फिर निकालेंगे square root क्यों q root निकालना बड़ा असान है देखे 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 4 means 4 6 का cube to mean 6 होता है और इसका square root 8 नहीं समझ में रहा है तो x x x x is greater than y यह होगा की नहीं यह बताएं तो answer क्या होगा x is greater than y x is greater than y यानी की x is greater than y 3 answer is 3 और अब यह 5th question, last question देखे, quadratic question है, solve तो ऐसे ही करना है लेकिन थोड़ा गौर कीजी, यह cancel होगा ना, cancel कीजी, 4 से cancel होगा ना, 4, 4 is common cancel, 4 से common लेकि cancel करेंगी तो क्या होगा, 9 x square, 6 root 2 x plus 2 is equal to 0, होगा, थोड़ा गवर कीजी, जब root 2 आता है तो क्या समझते है, root 2 आता है, root 2 आता है, हम लोग सोचते हैं, सोचते हैं, सोचते हैं, कहीं आसा तो नहीं, कहीं आसा तो नहीं, सोचते हैं, सोचते हैं, सोचते हैं, 2 A A A B B B B B B, yes, 6 root 2 x, this is 3 x plus root 2, 1 square, is equal to 0, 0, 0, yani x का value, minus root 2 by 3, होगा गळी, इसका मतलब क्या होगा, 3 x plus root 2 is equal to इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? यह कालबरिशन मन में कीजिए, यहाई जाना है? इस समझे? उसे तरह से सेकंड नंबर आईए, सेकंड एक्वेशन में क्या है? 25y स्क्वार माइनस 20 रूट 3y प्लस 12 एज इक पर दो 0, क्या देख रहे हम लोग? यहाँ भी बा गमर का स्क्वार नहीं होता है ना? सोचिए दूछरा, 2 A A A, 2 A so b क्या होना चाहि? क्या होना चाहिए, 2 5 10 उवा ना? 10 निकाल दिजिए, तो क्या बस था है? 2 9 root 3 कहीं, 2 root 3 का स्क्वार तो नहीं है कहीं एक 2 root 3 का स्क्वार तो नहीं है 2 root 3 का square तो नहीं है Yes, 4 into 3, 12, 12, 12 ये 2 root 3 ही है समझ में आगया होगा 5y minus 2 root 3 whole square is equal to 0 यानि कि y is equal to 2 root 3 by 5 बुले होगा कि नहीं y is equal to 2 root 3 by 5 अब उनलोग क्या देखने है x is less than y x is less than y x is less than y यानि कि one answer बुले आपको ये data inequality का class कैसा लगा कुछ नया सीखने के लिए बिलाया नहीं आपका confidence आगे पढ़ाया नहीं ओके all the best